दोस्तों इस जगह को साज बहू के पहाड के नाम से जाना जाता है देखिए यहां पर चारो तरफ जो है कि पत्थर ही पत्थर हैं और यहां पर इस पहाड़ी उपर दो बड़े बड़े पत्थर हैं जिसमें से एक पत्थर को साज के नाम से जाना जाता है और दूसरे पत्थ आपको सामने जो दिख रहा है ये बड़ा पत्थर ये साथ बहुगे पत्थर है इन पत्थरों की एक विशेष्टा ये है कि ये पत्थर काफी अकार में बड़े हैं और यहां पर बैठते हैं तो देखिए पूरे गाउं का नजारा यहां से दिखता है देखिए दूर दूर तक कर नजारा है यहां से दिख रहा है काफी शांदार जगा है हवा बड़े इच्छी आ रही है यहां पर इटम आज गाउं में आज हुए थे तो सोचा थोड़ा गाउं की शेर कर ली जाए अब राजिस्थान में तो बस खेत ही खेत हैं और दूर दू लेट लेते हैं यहां पर वाँ लेट के थोड़ा रिलीफ महसुस कर रहा हूं कि काफी ठग्या हूं यार बहुत दूर से चलता हुआ आराम कुम सिकम तीन कुल्यमीटर चलने के बाद यहां पर पहुंचा हूं काफी उंकी जगा थी चलते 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 यार पाउं भी थक ग देखिए यहां से कितना अच्छा नजारा दिखता देखिए दूर दूर तक आपको यहां से दिखाई देगा मैं यहां पर अगर दूर भी लेके आता तो बड़ा मजा आता यहां से देखके कितना यहां से एक एक चीज के लिए नजर आ रही है अब सबर्फे चोड़ा पक्तर लेटकर बहुरा है इस ते कि अ कि क्या बात है घंदी हवा तो बहुत अच्छा रहे है कर बोफे बंड से और सोटें से वाँ पर तो यहां पर नेटनवर्क बहुत अच्छ आते हैं कि आपको न मोबाइल हमें नेटवर्क बार तुम ऐसे वे इंटरनेटनल नाष्वियों तो इंटरनेटन बड़ा वास्ट चल नहीं कर दो अ कर दो